Subscribe कीजिए super hero talks YouTube channel को और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप कोई भी अपडेट मिस न कर पाएं।
गाइस, avengers 4 वैसे तो अगले साल अप्रैल में रिलीज होगी, बट कुछ marvel फैंस इतना वेट नहीं कर पा रहे। किसी marvel फैन ने avengers 4 की डिटेल्ड Story को लीक कर दिया है। ये लीक एक रेडिट यूज़र ने किया है, उसी यूज़र ने जिसने इससे पहले इन्फिनिटी वॉर के बारे में काफ़ी डिटेल्स लीक की थी। और इस वीडियो में मैं आपको उस पूरी leaked Story को डिटेल में समझाने वाला हूँ, तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि avengers 4 में कोई टाइम ट्रेवलिंग नहीं होने वाली। तो गाइज, मूवी स्टार्ट होती है टोनी स्टार्क और नेबुला से, जो इन्फिनिटी वॉर में हुई लड़ाई के बाद वकांडा में लौट आए हैं और वो देखते हैं कि सभी बचे हुए एवेंजर्स थैनोस से हारने के बाद सदमे में हैं। टोनी स्टार्क और स्टीव के बीच अभी भी टेंशन बनी हुई है, जिसकी वजह से स्टीव टोनी के आने से वकांडा से चला जाता है और ब्लैक विडो भी उसके पीछे चली जाती है। और यहीं पे marvel स्टूडियोज़ का ओपनिंग लोगो दिखाया जाता है एक सैड थीम के साथ। इसके बाद हमें डॉक्टर स्ट्रेंज के उन 14 मिलियन विजन्स की कुछ झलक दिखाई जाती है, जिसमें कुछ फ्लैश सीन्स में दिखाया जा रहा है कि थैनोस को कैसे हराया जा सकता है। इसके बाद ये फ्लैश सीन्स अचानक बंद हो जाते हैं और हमें डॉक्टर स्ट्रेंज का चेहरा दिखाया जाता है, जहां वो सोल स्टोन के अंदर है और वो देखता है कि उसके आसपास कुछ कैप्सूल्स हैं जिसके अंदर वो सभी लोग हैं जो थैनोस की चुटकी से मारे गए थे। यहाँ डॉक्टर स्ट्रेंज सोल स्टोन के अंदर खुद को मूव कर पा रहा है किसी तरह के मैजिक की मदद से, जो उसने मरने से पहले स्पेल किया था, और उसी की हेल्प से वो हैंक पिम को ढूंढकर उसे और बाकी कुछ लोगों को भी जगा देता है। इसके बाद अर्थ का सीन आता है, जहां निक फ्यूरी के मरने के बाद टोनी स्टार्क को शील्ड का डायरेक्टर बना दिया गया है। इसके बाद आता है कैप्टन अमेरिका का सीन, जहां वो ब्लैक विडो के साथ मिलकर हॉकाई को ढूंढ रहा है और अपनी सिविल वॉर वाली टीम फिर से बनाने की कोशिश कर रहा है। इसके अगले सीन में थॉर डॉक्टर सेल्विक के साथ मिलकर उसी गुफा में वापस जाता है जहां उसे एज ऑफ अल्ट्रॉन में इन्फिनिटी स्टोन्स के बारे में विजन्स आए थे। वहां वापस जाकर वो फिर से इन्फिनिटी स्टोन्स के बारे में कुछ पता करने की कोशिश करता है और वहां उसे पता लगता है कि जो लोग थैनोस की चुटकी से गायब हुए हैं वो मरे नहीं हैं, बल्कि वो सोल स्टोन के अंदर कैद हो गए हैं। इसके बाद थॉर टोनी के पास जाता है और उसे ये सब बताता है और उसी वक्त कैप्टन marvel स्पेस से उड़ती हुई मैनहट्टन पे आती है, जिसे थॉर और टोनी खतरा समझकर उससे लड़ने लगते हैं। यहाँ कैप्टन marvel दोनों एवेंजर्स को आराम से हरा देती है और उन्हें बताती है कि उसे निक फ्यूरी का सिग्नल मिला था। इसके बाद अर्थ का सीन ख़त्म होता है और फिर डॉक्टर स्ट्रेंज और हैंक पिम को सोल वर्ल्ड के अंदर दिखाया जाता है, जहां डॉक्टर स्ट्रेंज हैंक पिम से क्वांटम रियल्म के बारे में जानकारी लेता है और उसी की मदद से किसी तरह सोल वर्ल्ड से क्वांटम रियल्म में जाने का तरीका ढूंढ लेता है और हैंक पिम और जेनेट वैन डाइन को साथ लेकर एक दूसरी डायमेंशन में चला जाता है, जहां उन्हें स्कॉट लैंग मिलता है जो एंटमैन एंड the wasp के पोस्ट क्रेडिट सीन में क्वांटम रियल्म में फंस गया था।
यहाँ वो जेनेट की पावर्स का यूज़ करके वोंग से कांटेक्ट करते हैं, जिस तरह एंटमैन एंड the wasp में जेनेट ने स्कॉट से कांटेक्ट किया था। इस तरह से वो लोग वोंग को उसी जगह भेजते हैं जहाँ क्वांटम रियाल्म की मशीन थी। वहाँ से वोंग स्कॉट को बाहर निकाल लेता है, जो बाद में डॉक्टर स्ट्रेंज हैंक पिम और जेनेट को भी क्वांटम रियाल्म से बाहर निकाल लेते हैं। इसके बाद एक सीन में कैप्टन अमेरिका और उसकी टीम स्क्रल से लड़ रहे होते हैं, जहां कैप्टन अमेरिका की टीम स्क्रल से लगभग हार चुकी होती है। तभी वहां कैप्टन marvel आती है और उसके सिर्फ एक एनर्जी ब्लास्ट में सभी स्क्रल्स मारे जाते हैं। और तभी वो स्टीव को बताती है कि टोनी स्टार्क ने उसको फिर से टीम में वापस बुलाया थैनोस से लड़ने के लिए। इसके बाद ये सभी लोग एवेंजर्स हेडक्वार्टर्स जाते हैं, जहां टोनी स्टार्क कैप्टन marvel को थैनोस के बारे में सब कुछ समझाता है। यहाँ टोनी स्टार्क कैप्टन अमेरिका को उसका पुराना सूट और उसकी पुरानी शील्ड वापस कर देता है। इसके बाद स्टीव अपने बाल और शेव काट कर अपना पुराना लुक अपना लेता है। दूसरी जगह हैंक पिम और टोनी स्टार्क मिलकर एक ट्रैकिंग डिवाइस बनाते हैं, जिससे इन्फिनिटी स्टोन्स की एनर्जी को ट्रैक करके थैनोस को ढूंढा जा सकता है। इसके अलावा वो एक ऐसा डिवाइस भी बनाते हैं जिससे कोई आम इंसान भी इन्फिनिटी स्टोन को होल्ड कर सकता है, और ये डिवाइस वो सभी एवेंजर्स को एक एक दे देते हैं। और दूसरे सीन में हमें दिखाया जाता है ब्रूस बैनर, जो बहुत सारी कोशिशों के बाद प्रोफेसर हल्क बन चुका है। इसके बाद ये सभी लोग मिलकर जाते हैं उस प्लेनेट पर जहां थैनोस मौजूद है, और यहाँ शुरू होता है फाइनल बैटल, जहां बचे हुए एवेंजर्स मिलकर थैनोस पर अटैक करते हैं। लेकिन थैनोस के पास इन्फिनिटी गॉन्टलेट होने की वजह से उसका ज़्यादा कुछ बिगाड़ नहीं पाते। तभी थैनोस का सामना होता है कैप्टन marvel से, जो थैनोस को हराकर इन्फिनिटी गॉन्टलेट पर अटैक करती है, जिससे गॉन्टलेट एक्सप्लोड हो जाता है और सभी स्टोन्स फ्लोर पर गिर जाते हैं। यहाँ एवेंजर्स बाकी सारे स्टोन को तो उठा लेते हैं, लेकिन थैनोस सोल स्टोन के अंदर चला जाता है और सोल स्टोन भी वहाँ से गायब हो जाता है। इसके बाद हैंक पिम, जो अर्थ पे ही था, वो सोल स्टोन की लोकेशन को ट्रैक कर लेता है और एवेंजर्स को बताता है कि सोल स्टोन वॉरमीर नाम के प्लैनेट पर है, वही प्लैनेट जहां थैनोस ने गमोरा को सेक्रीफाइस किया था। इसके बाद एवेंजर्स वॉरमीर पहुंचकर दो टीम में सोल स्टोन को ढूंढते हैं। टोनी और स्टीव को वो जगह मिलती है जहां रेड स्कल था। रेड स्कल को जिंदा देखकर स्टीव शॉक हो जाता है। वहां रेड स्कल उन्हें सब समझाता है और बताता है कि सोल स्टोन को हासिल करने के लिए अपने किसी सबसे करीबी को सेक्रीफाइस करना होता है और तुम्हें भी ऐसा ही करना पड़ेगा। इसके बाद टोनी और स्टीव एक दूसरे को देखते हैं और कुछ देर के साइलेंस के बाद स्टीव अपनी शील्ड टोनी को देते हुए बोलता है गुड बाय, और ये कहता हुआ वो नीचे कूद जाता है ताकि टोनी को सोल स्टोन मिल सके। इसके बाद कैप्टन marvel उस जगह पहुंचती है और देखती है टोनी उदास बैठा है और उसके हाथ में सोल स्टोन है।
वहाँ वो टोनी को समझाती है कि तुम्हें अभी एक बहुत ज़रूरी काम करना है। उसके बाद वो लोग सभी स्टोन्स को एक साथ करके थैनोस के किए गए स्नैप को रिवर्स कर देते हैं, जिससे सभी मरे हुए हीरोज़ वापस आ जाते हैं। इसके बाद मूवी ख़त्म होती है एक सीन के साथ जहां डॉक्टर स्ट्रेंज थैनोस को क्वांटम रियाल्म के डायमेंशनल प्रिजन में कैद कर लेता है। और फिर एक सीन दिखाया जाता है जहां सभी एवेंजर्स कैप्टन अमेरिका के फ्यूनरल में मौजूद हैं और यहाँ मूवी ख़त्म हो जाती है। इसके बाद दिखाए जाते हैं दो क्रेडिट सीन्स। पहले क्रेडिट सीन में एक्समैन को mcu में आते हुए टीज़ किया जाता है और दूसरे क्रेडिट सीन में एडम वॉरलॉक को टीज़ किया जाता है। सो गाइज, ये तो थी avengers 4 की एक डिटेल्ड leaked Story. मुझे नहीं पता इसमें कितना सच है और कितना झूठ, लेकिन पर्सनली मुझे ये Story काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी। आपका क्या ख्याल है इस Story के बारे में कि ये सही है या गलत, ये मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। और अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे अपना लाइक दीजिए, साथ ही साथ हमें Subscribe कीजिए ऐसे और भी super hero रिलेटेड कंटेंट के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में एंड thank.